आईसे सर्दोई की ओनलाइन क्लास में आप सभी को सोगत हैं हमारी दूसरी वीडियो की अपडेट पाने के लिए हमाई चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें गोल्डन लंगूर बंदर की एक लुप्त प्राय प्रजाती गोल्डन लंगूर जो केवल भारत के असमराज्य एवं भूटान के कुछ हिस्सों में पाई जाती है में इलेक्ट्रिक चौक के कारण गर्भ पात के स्थिति उत्पन्न हो रही है अर्थ्व सदा बहार एवं मिश पढ़न पाती वनों में निवास करता है गोल्डन लंगूर एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए पेड़ों के उपर उपरी कैनोपी का उपयोग करते हैं किन्तु रास्ते में तीन फेस इलेक्ट्रिक तार पढ़ने के कारण इलेक्ट्रिक शौक का खत्रा बना र नदी से घिरा हुआ है संकोष नदी संकोष नदी का उद्गम उत्रिय भूटान से होता है और भारत के असम राज में ब्रहपुत्र नदी से मिलती है इसे संड़कोशा नदी भी कहा जाता है भूटान में इसे वॉंगडियू फोड्रंक शहर के पास कई सहायक नदियों के स सीमा पर बहती है मानस नदी मानस नदी दक्षणी भूटान एवं भारत के बीच हिमालेह की तलहटी में बहने वाली एक परवर्तिय नदी है इस नदी की कुल लंबाई लगभग 400 किलो मीटर है भारत में ब्रहपुत्र नदी में मिलने से पहले यह 24 किलो मीटर तिबथ चीन 272 किलो मीटर भूटान में और 104 किलो मीटर भारत के असम राज्य में बहती है यह भारत की सबसे बड़ी नदी प्रणाली है गोल्डन लंगूर वैज्यानिक ना ट्रेच पितेकस जे चेत्र पश्चिमी असम एवं भूटान के ब्लैक माउंटेन की तलहटी में IUCN की रेड इस्टि में इस्थिती लुप त्राय प्रजाती इंडेंजोड इस्पैसीज चोलूंग सुक्फा असम के मुख्य मंत्री ने कोलकार्ता के एक राजनेतिक टिप्रीक कार गरगा चाटर जी को गिरफतार करने का आदेश दिया जिनोंने चोलूंग सुक्फा को चीनी आकडमर कारी बताया चोलूंग सुक्फा तेरवी शतावदी के अहोम समराज्य के संस्थापक थे जिसने छे सतावदियों तक असम पे साशन किया था संकालीन विद्वान चोलूंग सुक्फा को वर्मा मूल का बताते हैं जो अहोमों का नेता था और लगभग 9000 अनुनाईयों के सा तेरवी शतावदी में उपरिय वर्मा से असम की ब्रह्मुपुत घाटी में पहुचा था अहिस्ट्री ओफ असम नामक अपनी किताब में सर एडवर्ड गैट ने लिखा है कि वर्ष पर 35 में सुक्फा एवं उनके लोग वर्षों तक भटकने के बाद उपरिय असम के चार प्राइदेव ही वह स्थान है जहां सुक्फा ने अपनी पहली छोटी रियासत की शुरुआत की यहीं से अहोम समरायाज जिके विस्तार का बीज बोया गया धीरे धीरे अहोमों ने हिंदू धर्म एवं असमिया भाषा को सुईकार कर लिया उन्हें बोर असोम या ग्रेट जाता है नेशनल अभ्यास मोबाईल एक केंद्रियम आनफ संसाधन एवन विकास मंतरीं ने घौशना की है कि राश्वर परीक्षण?!" एजनसी नेशनल टेस्टिंग एजनसी एंटी ए ने नेशनल टेस्ट अभ्यास मुबाइल एप पर हिंदी भाषा में भी मौक टेस्ट देने के सुविरा शुरू कर दी इस एप को राश्ट्रीय परिक्षण एजनसी द्वारा विक्सित किया गया जो उमीद वारों को एंटीय इभ्या के दायरे में जई-इमें और नीट जैसी आगामी परिक्षाओं के लिए मौक टेस्ट देने में सक्षम बनाता है नेशनल प्यूपर्स पाईटी मड़ीपुर में भारतिय जनता पाइटी के नेत्रत्व वाली सरकार ने National Pupils Party NPP के उप मुख्य मंत्री वौई जोय कुमार समेत National Pupils Party के चार मंत्री इस्तिफा देकर कॉंग्रस में शामिल हो गया National Pupils Party भारत में एक राश्ट्री इस्थर की राजनेतिक पाइटी है जमे केंद्रित है जुलाई 2012 में राश्ट्रवादी कॉंग्रेस पाइटी नेशनलिस्ट कॉंग्रेस पाइटी NCP से निसकाशन के बाद National Pupils Party के स्थापना पी ए संगमाने की थी इसे 7 जून 2019 को राश्ट्री इस पाइटी का दर्जा दिया गया था यह पूर्वोत्तर भारत का पहला राजनेतिक दल है जिसने यह दर्जा हासिल किया है National Pupils Party का चुनाव चिन्द किताब है उलेखनी है कि राश्ट्री इस पाइटी का दर्जा मिल जाने के बाद आध देश में किसी भी अन्य राजनीतिक दल या प्रत्याक्शी को उस राश्ट्रिय ऑपाइटी का चुनाव चिन्द आवंटित नहीं किया जाता है राश्ट्रिय आजनीतिक दल को डली में पाइटी का रह ले और राश्टिक गतिविधियों के लिए जमीन आवंटन केंद सरकार की तरफ से किया जाता है संयुक्त राष्ट चार्टर पर हस्ताक्षर करने की पच्छतरवी वर्षगाट 26 जून 2020 को वैश्विक समुदाये में संयुक्त राष्ट चार्टर UN Charter पर हस्ताक्षर करने की पच्छतरवी वर्षगाठ मनाई संयुक्त राष्ट संग के स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट अधिकार पत्र के माध्यम से की गई थी किन्तु इसे 26 जून 1945 में एक गोशना पत्र पर सदस्त देशों के हस्ताक्षर के बाद संयुक्त राष्ट चार्टर, UN Charter के रूप में सुईकार किया गया था इस घोशना पत्र पर संयुक्त राष्ट अमेरिका के सैन फ्रांसिसको में 50 देशों ने हस्ताक्षर किये थे पुलैंड बाद में चार्टर पर अस्ताक्षर करके उसके संस्थापक सदस्यों में शामिल हुआ था सयुक्त राष्ट के मिशन और कार्य इसके चार्टर में निहुत उदेशों एवं सिद्दांतों द्वारा निरदेशत होते हैं सहयोक्त राष्ट्र का उद्देश, इसका उद्देश अंतराष्ट्रिय कानूनियों को सुविधा जनक बनाने है तू, सहयोक्त प्रदान करना, अंतराष्ट्रिय सुरक्षा, आर्थिक एवं सामाजिक विकास, तथा मानवधिकारों की सुरक्षा के साथ साथ विश्वशान् के लिए कारे करना है सईयुक्त राष्ट्र के प्रमुक सिद्धान सभी सदस्य राष्ट्र एक समान एवं संप्रभुता संपन्न है सभी सदस्य राष्ट्रों दोरा संयुक्त राष्ट्र संग के प्रती अपने उत्तरदाइत्व एवं कर्तव्यों का निष्ठा पूर्वक पालन किया जाएगा सभी सदस्य राष्ट्रों दौरा अंतराष्ट्रिय विवादों का शांटि पूर्ण तरीके से हल किया जाएगा सईयुक्त राष्ट्र के प्रती सदस्य राष्ट्रों दौरा ना तो बल प्रयोग की धमकी दी जाएगी और नहीं शक्ति का प्रयोग किया जाएगा कुछ विशेश परिस्थितियों को छोड़ कर संयुक्त राष्ट किसी राष्ट के घरेलू मामले में हस्त शेप नहीं किया जाएगा प्रति वर्ष 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट दिवस मनाया जाता है संयुक्त राष्ट दिवस के छे रंग है माहसबा दूसरा सुरक्षा परिशद तीसरा आर्थिक एवं सामाजिक परिशद चौथा न्याय परिशद पांचवा सचिवाले छटा अंतरवास्ट्रिय न्याय आले ओर्डर अफ दे नाइन एंगल्स अमेरिकी सेना के एक सैनिक इथेन मेर्जर ने अपनी ही यूनिट पर हमला करने के लिए एक नव नाजी समू के साथ गुप्त जानकारी साजा की जिसे ओर्डर ओफ दे नाइट एंगल्स ओ नाइन ए कहा जाता है ओ नाइन एक को 1970 के दश्चक में ब्रिटेन में स्थापित एक पैशाचिक अराजक तावादी समू माना जाता है जिसके दुनिया भर में सदस्य है जिसमें सही उक्त राष्ट अमेरिका भी शामिल है यह समू स्वाइम को विश्व व्यापी जन जाती हूं एवं व्यक्तियों के समू के रूप में वईनित करता है जो समान रूचियों, उद्देशों एवं जीवन शैलियों को साज़ा करते हैं और परस्पर लाब हेतु साज़ा उद्देशों की पूर्ती के लिए सहयोग करते हैं दा डेवल्स पार्टी सैटनिजम इन मौडर्निटी कुस्तक्य अनुसार डेविट माइट को इस समू का मुक्ष्टरजन करता माना जाता है डेविट माइट ने हिंसक नवनाजी इवं इस्लामिक आतंगवादी समूओं में सक्रिय रूप से भाग लिया है जो रूडिवादी नियमों को पुनहा लागू करने का प्रयास कर रहे हैं ड्रक्स के दुरुप्योग इवं अवैत तसकरी के खिलाफ अंतरास्ट्रिय दिवस 2020 विश्व भर्में 26 जून को ड्रक्स के दुरुप्योग एवं अव्यक तसकरी के खिलाफ अंतराश्ट्रिय दिवस 2020 मनाया गया थीम बर्ष 2020 के लिए इस दिवस की थीम बेहतर देखबाल के लिए बेहतर ग्यान, बेटर नौलेश for बेटर केर है इसका उदेश अंतराश्ट्रिय इस्तर पर नशीली दवाओं से छुटकारा पाना तथा सामाजिक ससस्ति करण पर जोड़ देना है 7 दिसंबर 1987 को सयुक्त राश्ट्र महा सभाने नशीली दवाओं के दुरुप्योग से मुक्त एक अंतराश्ट्रिय समाज के लक्ष को प्राप्त करने के उदेश से संकल्प 42 बटा 112 के तैर प्रतिवर्ष 26 जून को नशीली दवाओं के दुरुप्योग एवं अवैद तसकरी के खिलाफ अंतराश्ट्रिय दिवस के रूप में मनाने का फैसला किया था इसे विश्व ड्रग दिवस वर्ल्ड ड्रग डे के रूप में जाना जाता है मारिश भारतिय नौसेना ने एंटी सब्मरीन युद्ध छम्ता को बढ़ाने के लिए सदेश निर्मित टॉर्पीडो देकाय प्रणाली मारिश को अपने बेडे में शामिल किया है इस एंटी टॉर्पीडो डेकाय प्रणाली का डिजाइन एवं विकास रक्षा अनुसंदान एवं विकास संगठन DRDO की प्रयोग शालाओं NSTL बा NPOL में किया गया है नौसेना की विज्ञान एवं तक्नीकी प्रयोग शालाएं NSTL रक्षा अनुसंदान एवं विकास थंगठन DRDO की एक भारतिय रक्षा प्रयोग शालाओं विशाका पट्नम में इस्थित इस प्रयोग शाला का मुख्यकार अंडर वाटर हतियारों एवं संबंदित प्रणालियों के अलिए अनुसंदान एवं विकास करना है नौसेना की भौतिकी एवं महासागरिय प्रयोग शालाएं NPOL यह केरल के कोचिक में स्थित है NPOL सोनात प्रणाली जल के नीचे निग्रानी के लिए प्रण्योग की समुद्री वातावरण एवं महासागरिय जल के अंदर अध्यन से संबंदित अनुसंदान एवं विकास के लिए जिम्मदार है सार्वजनिक छेत का रक्षा उक्रम भारत Electronics Limited इस दिकाई प्रणाली के उत्पादन का कारे करेगा मौरिज को अग्रिम मोर्चे के सभी युद्ध पोतों से ताक कर लक्ष पर निशाना लगाया जा सकता है आयूद निर्माडी Board का निगमी करन रक्षा मंत्राले के रक्षा उत्पादन विभाग की एक उच इस्त्री अधिकारिक समती ने आयोद निर्माडी बोर्ड, ओडिनेंस फैक्ट्री बोर्ड, ओफबी का निगमी करण करने से संबंदित चिंताओं को दूर करने के लिए करणचारी, संगो, संगटनों से बातचीत की आयोद निर्माडी बोर्ड का निगमी करण करना आत्म निर्मत भारत अभियान का एक भाग है जिसकी गोशना भारत सरकार ने 16 मैं 2020 को की थी रक्षा उत्पारन विवाग के तहट आयोद निर्माडी बोर्ड 41 आयोद कारखानों के साथ देश भर में फैला हुआ है सामोही ग्रूप से 41 आयोद कारखानाओं का कॉर्परेटर मुख्याले कोलकाता स्थित आयोद निर्माडी बोर्ड ओ एफबी है ओ एफबी सश्यस्त बलो को हत्यार एवं गोला बारू तथा अन उपकरणों की आपोड़ती करता है और लेकनी है कि पहला आयोद कारखाना वर्ष 1801 में कोलकाता के कोसी पोर में इस थापित किया गया था जिसे अब गन एंड शेल फैक्टरी के रूप में जाना जाता है विज्यान एवं प्रोध्योगी की विभाग विज्यान एवं प्रोध्योगी की विभाग DST के सचीव ने विज्यान एवं प्रोध्योगी की विभाग के 50 वर्ष पूरे होने पर स्वयन जयनती इसमरणों सववर्ष मनाने के लिए आधिकारिक लोगों लॉंच किया विज्ञान इवं प्रोध्योग की विभाग DST के स्थापना 3 मई 1971 को हुई थी DST विविन गतिविदियों जैसे व्याख्यान श्रंखला, प्रकाशनों, व्यर्थ चित्रों को जारी करना DST के तहट भारतिय सर्वेक्षन के विकिपीडिया प्रस्ट को अपडेट करना आधि के साथ 3 मई 2020 से 2 मई 2021 की अवधी के दोरान स्वयन जैन्ति इसमर्णों सब वर्ष की समीक्षा कर रहा है DST भारत सरकार के विज्ञान एवं प्रोध्योगी की मंत्राले के तहत कारे करता है संकल्प पर्व प्रधान मंत्री के आवाहन पर संस्कृति मंत्राले पेड लगाने के लिए 28 जून से 20 जुलाई 2020 तक संकल्प पर्व मनाएगा संस्कृति मंत्राले यह अपेक्षा रखता है कि इस दोरान उसके सभी अधिनस्त कार्याले, अकाडमी, संलगन संस्थान, संवरद्ध संस्थान अपने अपने परिशुरों में या उसके आख पास भी जहां भी संभवों वहां अवश्य ही पेड लगाएंगे पांच पेडों को प्रात्मिक्ता दी है जो देश के जड़ी बूती संबंदी विरासत का सटीक प्रतिनिद्ध करते हैं यह पेड है पीपल, पहला बर्गत, दूसरा आवला, तीसरा पीपल, चौथा अशोग, पांचवा बेल संस्पृती मंत्राले से संबंदित संगठनों को या सुनिश्चित करने को कहा गया कि इन पांच पेडों को लगाने के अलावा प्रते कर्मचारी अपनी पसंद के भी कम से कम एक पेड अवश्य लगाएं डॉक्टर जोसेफ मार्थोमा मेट्रोपॉलिटन प्रधान मंत्री निश्रद्धे डॉक्टर जोसेफ मार्थोमा मेट्रोपॉलिटन के नववे जन्म दिन सम्हारों को संबोधित किया मलंकरा मार्थोमा सीरियन चर्च जिसे मार्थोमा चर्च के रूप में जाना जाता है केरल के प्राचीन एवं सौदेशी चर्चों में से एक है परमपरागत रूप से यह माना जाता है कि ईशा मसीह के एक शिष सेंग थोमस निफ बावनवी ईश्वी में भारत आकर इस चर्च के स्थापना की थी वरतमा में इस चर्च के प्रमुप 21 मलंकारा मेट्रोपॉलिटन परमश्रद्धे डॉक्टर जोसेफ मौर्थोमा है जिनोंने पिछले 13 वर्षों से चर्च का नेत्रत्व किया है यह चर्च विभिन सामाजिक कल्यार संस्थानों, निराक्षित घरों, अस्पतालों, कॉलेजों, इसकूलों एवं तक्नीकी संस्थानों का संचालन करता है उलेकनी है कि भूकंप, बार, सुनामी जैसे संकटों की दोराल चर्च ने विभिन राजियों में राहत एवं पुनरवास कारियों में भाग लिया है राश्ट्रिय सांखिकी दिवस रोज मर्णा के जीवन में सांखिकी के उप्यों को लोग्तिय बनाने के लिए भारा सरकार रतेक वर्ष 29 जून कुराश्ट्रिय सांखिकी दिवस नेशनल स्टाटिस्टिक्स दे मनाती है और लोगों को इस बात के लिए जागरूप करती है कि सांखिकी नीटियों को आकार देने में किस तरह मदद करती है थीम इस दिन दिवस के थीम SDG3 स्वस्त जीवन सुनिश्चित करना एवं सभी उम्र के लोगों के कल्यार को बढ़ावा देना एवं SDG5 लैंगिक समानता प्राप्ट करना तथा सभी महिलाओं एवं लड़कियों को सशक्त बनाना है यह दिवस 29 जून को प्रोफिसर पी सी महलनोबिस की जैनती पर राश्ट्रिय सांखी की प्रणाली नेशनल स्टैस्टिस्टिकल सिस्टम की स्थापना में उनके अमूल योगदान को मानता देते हुए मनाया जाता है बर्ष 2019 में सांखी की एवं कारिकरम कार्यानवेन मंत्रा लेने आधिकारिक संखी की वादियों के असाधारन योगदान के सम्मान में प्रोफिसर पी सी महलनोबिस राश्ट्रिय आधिकारिक सांखी के पुरसकार नामक एक नए पुरसकार की घोश्टना की H.A.M. Radio H.A.M. Radio जिसे Amateur Radio भी कहा जाता है एक लोग पर यह शौक एवं सेवा है जो लोगों तथा Electronics एवं संचार को एक मंच पर साथ लाता है प्रमुक बिंदू H.A.M. Radio Real-Time संचार Network Real-Time Communication Network है यहाँ पुलिस एवं नागरिक अधिकारियो दौरा उप्योग किये जाना वाला Wireless संचार की तरह है यह तरित रूप से कारे करने वाली पारदर्शी प्रणाली है इंटरनेट यह सेल फोन के बिना इससे संबंधित लोग पूरे देश में या यहां तक की अंतरिक्ष में भी बात करने के लिए H.A.M. Radio का उप्योग करते हैं यह सामाजिक, सैक्ष्णिक तथा लोगों के मनुरंजन से संबंधित है और जरूद के समय या लोगों के जीवन के लिए उप्योगी भी हो सकता है H.A.M. Radio सैयोक्त राजि अमेरिका की ABC टेलिवीजन श्रंकला लास्ट मैन स्टैंडिंग मिट टिम एलन दौरा अभिनित कहानी का हिस्सा है सांस्प्रतिक सदभाव मंदग केंद्रिया अल्प संख्यक कार्य मंत्री ने उत्तर प्रदेश के रामपूर में बहुँ उत्देशी ये सांस्प्रतिक सदभाव मंदप कशिलन्यास किया यह सांस्प्रतिक सदभाव मंदप प्रधान मंत्री जन्विकास कारेकरम P.M.J.V.K के तहट 92 करोर रुपे की लागत से बनाया जाएगा इस सांस्क्रितिक सद्भाव मंडप में कौशल विकास के लिए ट्रेनिंग, विभिन आर्थिक, सामाजिक एवं सांस्क्रितिक गतिविदियां, कोचिंग COVID-19 जैसी आपदा में लोगों को राहत देने की विवस्था एवं खेल कूट की गतिविदियां आयोजित की जा सकेंगी प्रधान मंत्री जन विकास कारिकरम PMJVK अल्प संख्यक समुदायों के सैक्ष्डिक सशस्तिकरण एवं रोजगार उन मुकोशल विकास को ध्यान में रखते हुए केंद्र सरकार ने बहुचेत्रिय विकास कारिकरम Multisectoral Development Program MSDP का नाम बदलकर प्रधान मंत्री जन विकास कारिकरम PMJVK के रूप में इसका पुनरगठन किया है PMJVK के तहट 80% संसादनों को सिक्षा, स्वास्त एवं कौशल विकास से संबंधित परियोजनाओं के लिए रखा गया है इसके तहट करीब 33-40% संसादन विशेश तोर पर महिला केंदित परियोजनाओं को आवंटित किये गए है वो लेखनी है कि बहुच्छेत्रिय विकास कारिकरम MSDP को भारत सरकार के अलप संख्यक मामलों के अंत्राले दौरा वर्ष 2008-09 में लौंच किया गया था गगन्यान केंद्रिय परमाडू उर्जा एवं अंत्रिक्ष मंत्री ने 29 जून 2020 को बताया कि COVID-19 महामारी के कारण भारत के पहले मानव अंत्रिक्ष मिशन गगायन का प्रक्षेप पर प्रभावित नहीं होगा प्रमुग बिन्दू गगन्यान की घोशना भारत के प्रधान मंत्री दौरा अगस्त 2018 में की गई थी इस मिशन को वर्ष 2022 तक पूरा करने का लक्ष रखा गया तथा इस मिशन की लागत लगभख 1000 करोड रुपए है इस मिशन के तहट 37 क्रूक सदस अंतरिक्ष में 3-7 दिन बिताएंगे भारतिय राष्ट्री अंतरिक्ष समवर्धन एवं प्राधिकरण केंद्र INSPACE केंद्रिय परमाडू पूर्जा एवं अंतरिक्ष मंत्री ने बताया कि इस रोप ISRO की गतिविधियों में निजी भागिदारी को प्रोज साहित करने के लिए भारतिय राष्ट्री अंतरिक्ष समवर्धन एवं प्राधिकरण केंद्र नामक एक नियामक संस्था के स्थापना की जानी है यह नियामक संस्था निजी संपनियों को एक समान अफसर प्रदान करने एवं उनकी भागिदरी को प्रोज साहित करने में मदद करेगी प्लेस्बू प्लेस्बू एक ऐसा पदार्थ है जो दवाओं से मिलता जुलता किन्तु उसमें सक्रिय दवा एक्टिव रख नहीं होती है एक प्लेस्बो वास्तव में एक वास्तविक दवा की तरह दिखता है किन्पू या एक निश्क्रिय पदार्ट स्टार्च या छीनी से बना होता है प्लेस्बो प्रभाब, प्लेस्बो एफेक्ट कभी कभी किसी रोगी में प्लेस्बो के कारण एक सकारात्मक एवं नकरात्मक प्रतिक्रिया हो सकती है उद्धारन के लिए रोगी के लक्षणों में सुधार हो सकता है या रोगी में उप्चार से होने वाले दुश प्रभाव भी दिखाई दे सकते हैं इन प्रतिक्रियां को प्लेस्बो प्रभाव के रूप में जाना जा आंत की समवेदन शील बिमारी रजो निवरती मेनोपॉस आधी पर सकरात्मक प्रभाव डाल सकता है मिशन सागर के अंतरगत दक्षिणी हिंद महा सागर छेत्र में तैनात किया गया भारतिय नौ सेना का एक जहाज आयनस केशरी 55 दिनों के बाद कोचिक केरल पहुचा आयनस केशरी को एक विशेश COVID राहत मिशन, COVID रिलीफ मिशन के लिए तैनात किया गया था और इस मिशन के अंतरगत माले, मालदीप, पोर्ट लुईस, मौरेशर्स, एंट सिरानाना, मेडागासकर, मौरोनी, कौमरोस आइलेंड एवं पोर्ट विक्टोरिया, सैशलस में 580 तन खाद सहायता एवं आविशक मेडिकल व्यस्तुएं पेजी गई थी INS केस्वी, भारतिय नौसेना का एक शाडूल शेडी, शाडूल क्लास का टैंक लाइंडिंग जहाज है बश्च 2009 में, INS केस्वी को विशाखा पट्नम के पूर्वी नौसेना कमान से पोर्ट ब्लेयर इस्थानांतरत किया गया था गौर्ड तलब है कि या मिशन प्रधान मंतरी की सागर, Security and Growth for All in the Reason, सागर पहल के अनुरूप है जो भारत द्वारा उसके पडोशी देशों के साथ संबंधों के महत्व को रेखामकित करता है एवं मौजूदा संबंधों को और मौजू मजबूत करता है